Hi friends, Pooja's home style cooking में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम सिंपल तरीके से बहुत ही टेस्टी masala rice बनाएंगे। ये बनाने में इतने आसान हैं कि झटपट मिनटों में बनकर तैयार हो जाते हैं और खाने में बिरयानी से भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। तो जल्दी से मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। हम शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। masala rice बनाने के लिए मैं पैन में ले रही हूँ तीन बड़े चम्मच के करीब ऑयल। इसे गर्म होने देंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा और एक चौथाई चम्मच राई। इन्हें हल्का सा ऑयल में चटकने देंगे। इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग, तीन चार कटी हुई हरी मिर्ची और थोड़े से करी पत्ता। इन सभी को ऑयल में चलाएंगे जिससे इन सभी का अच्छा फ्लेवर ऑयल में आ जाए। अब जाएगा एक चम्मच लहसुन का पेस्ट। पेस्ट की जगह आप लहसुन को बारीक कट करके भी डाल सकते हो। इसके साथ ही डालेंगे एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। इन्हें ऑयल में चलाते हुए हल्का सा भूनेंगे जब तक प्याज का कलर हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए। मैंने यहाँ पर प्याज को बारीक कट करके लिया है, आप इन्हें लंबे भी काट सकते हो। प्याज को हल्का सा भूनने के बाद इसमें डालेंगे वेजिटेबल्स। यहाँ मैं ले रही हूँ एक बारीक कटा हुआ टमाटर, एक मीडियम साइज का आलू, थोड़े से मटर के दाने और बारीक कटे हुए बीन्स। सबसे पहले मैं डाल रही हूँ बीन्स, मटर और आलू। इन्हें मैंने पहले इसलिए डाला है क्योंकि इन्हें सॉफ्ट होने में थोड़ा सा समय लगता है। इन्हें भी दो मिनट चलाते हुए पकाएंगे जिससे इनका कच्चापन निकल जाए। अब डालेंगे टमाटर। ये जल्दी से पक जाते हैं इसलिए इन्हें मैं बाद में डाल रही हूँ। सभी को मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें डालेंगे मसाले। मसालों में मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम masala, एक चम्मच जीरा पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। इन सभी मसालों को हम सब्जियों के साथ मिक्स करेंगे। masala rice को चटपटा बनाने के लिए मैंने हरी मिर्ची और लाल मिर्च दोनों डाली है। अगर आप कम तीखा पसंद करते हो तो आप लाल मिर्च एक चम्मच की जगह आधा चम्मच डाल सकते हो। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और पैन को ढककर मसालों को दो मिनट पकने देंगे जिससे मसालों के साथ सब्जियां भी अच्छी सॉफ्ट हो जाएगी। दो मिनट पकाने के बाद masala तैयार हो गया है। इसे एक बार मिक्स करेंगे और इसमें डालेंगे rice. rice को मैंने पहले से ही बॉईल कर लिया था। masala rice बनाने के लिए आप किसी भी तरह के चावल ले सकते हो, ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। ये मैंने rice को मसाले में डाल दिया है। अब इन्हें टॉस करते हुए मिक्स करेंगे। देखिए, मैंने rice को बिल्कुल खिले खिले बॉईल किए थे जिससे हमारा masala rice भी खिला खिला बना है। ये कम समय में बन जाने वाली सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन टेस्ट में एकदम लाजवाब लगती है।
कभी आपके पास rice बॉईल किए हुए रखे हैं तो ये masala rice बनाने में आपको पाँच से छः मिनट का समय लगेगा। देखिए सभी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इन्हें एक मिनट और कवर करेंगे जिससे सारे मसाले का फ्लेवर rice में आ जाए। इस समय आप चाहे तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए। ये गरम पैन की स्टीम से भी कुक हो जाएंगे। ये तैयार है हमारे गर्मा गर्म masala rice. इसके ऊपर डालेंगे बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। अब ये सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसे किसी भी तरह के रायते के साथ एंजॉय कीजिए। ये झटपट बन जाने वाले masala rice स्वाद में बहुत ही लाजवाब लगते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए ऐसी ही टेस्टी और मसालेदार रेसिपीज़ के लिए।